प्रदेश विशेस में आज आमिशंगा हुनेशन जूरे बन्शन्वत्चन मदेशर कारको नारामाई सिमित अतिक्रमन दोहन का कारन बन्मासी दा बाता बरणी ये शमस्या बर्दे जापा को भुटानी सरनार्थी सिविर मा एक यूबती बर्षों देखी टोरीले बाधीन पाध्या सरनार्थी परिशेपत्र नहुदा उपसार गरना समस्या पालपा को रामपूर नगर पालेका द्वारा यूबा उध्यमिलाई ब्याज अनुदान को सुविधा उध्यम सिले यी थी ए प्रदेश विशेश का आजका हेडलाइन्स इस वाहिक रुपन्देही मा जारी बीपी कोईरला मेमोरियल कॉप किरकेट मा बारत्य क्लोग लाइफ कियर को लगातार दोसुरों जीत लगायत का समाचार हामी शंगर रहने सार्थी एरदेगर नोहोस प्रदेश सुरुमा प्रदेश संचेप सोलुकुम्भो को मौसम खरैब उदा रोक्ये को मन्थली लुखला उडान एक खप्टा पसी सुरुभाय कुछा गतशन बार देखिएको मन्थली लुखला उडान मौसम सुधार भाय संगई आयते बार बिहाना 11 वजे बाट सुचारू भायको रामे साफ नागरिक उट्वेन कार्याले मन्थली ले जना आयको साथ एक साथा देखी उडान हुना नसक्दा एक हजार बढ़ी परेटक मन्थली में रोकिये का थे मन्थली मां रोकिये का मध्ये पाथ से बंदा बढ़ी परेटक लाई बिहिवार सुक्रबार रसनिवार तीन दिन हेलिकाप्टर बाटा सुलुखुम्भू को फापलू रसुरुक्या लगिये को थियो मन्थली बिमाने सल्मा पालो कुरेरा बशेका पाथ से बंदा बढ़ी परेटक अब पाले पालो लुकला पुर्यावने नागरेक उट्टेन प्राधी करनले जना आये पुछा कीवी टिप्ने सीजन वैसाग दा समेथ दोलखा का किसान बजार अभाव जलना बाद द्याशन भिगत्मा बश्चन भदो बाटे ब्यावारे बहारी हरो किसान को बगईजा मा पुगेएरा कीवी को मोल मलाय गर्ने गरेको मां यो बर्ष सीजन सुरू भेश सक्दा समेथ ब्याबारी फूगे का सैनन गॉयको बर्ष भन्दा यो बर्ष कीवी उत्पादन जन्दे एक हाँजार मेट्रेक्टन बढडने प्रक्थे पड़ कीवी जोन कारेकरम ले गरेप उत्कीत और बजार, सुढशेशित नहुदा किसार निरास बने का सैन्क किति पर किसाल कीवी टिवेरा, सीथ भन्दाररा अन्माँ भन्दार गरने करेका सैन् दुलखा मा एक हजार हेक्टर मा कीवी खेती भई रहेको मा कीवी जोन काड़ेकरम ले जना आयको सहाँ हामिशन का बाकी नेशन गुरुपन दही मा जारी बिपी को रहला मेमोरियल कॉप किरकेट मा भारत्य क्लॉब लाइफ कियर को लगातार दुसरों जेत और को खेलमा बंगलादेश को स्वाइट किरकेटर्स किजाई रह पालपा को रामपुर्ण गरपाले का द्वारा यूबा उद्देम इलाई ब्याजन दान को सुभी धा उद्देम सिलता परबर्धन हो दे प्रदेश पिशेस प्रदेश मिशेस मा स्वागत छा मदेश प्रदेश का मुख्य मंत्री तथा मंत्री हरूले चूरे बन शम्रक्षण सरकार को उच्छ प्राथमिक्तामा रहेको प्रतिबदता बारं बार जनावशन तर ब्याभार मा भने देखिये को सही न अतिक्रमन दोहन का कारण बन मासियर तराई मदेश मा बर्षिनी खाने पानी सिचाई लगायत का समस्या बर्दे गए पनी अतिक्रमित बन शेत्र खाली गरावन भायको पहल परिनाम मुखी चाई न नेपाल को कूल भुभाग मध्य 45 पर्तिसाद बन शेत्र बहए पनी जन घनत्तो देरे बहए को मधेश पर्देश मा तीन दसमलब 72 पर्तिसाद मात्र चाई जबगी स्वक्ष बातावरन का लागी कूल शेत्र फाल को कमती मा 40 पर्तिसाद बन जंगल हुनु पर चाई यसाई कारण तराई मध्यस मा बातावरनी दुस पर्भाब बर्दे गएको छब पुर्भराष्ट पति डॉक्टर राम बरन यादबले आफुस सहभागी हुने सबई कारिकरम्मा उजार बंदे गएको चूरेको असर तराई मध्यस मा परेको बंदै चिन्ता ब्यक्त गरदे आउनु भायपनी सम्रक्षन मा जिमेबार हुनु पर निकाईले यसलाई गम्भीरता पुर्भाक लिये काचईनन बं तथा बातवन मंत्रालेक अनुसार मधेश को 2,22,200 हेक्टर बं ले ओगटिको चूर जस्मदे आठाई जिलामा राष्टिये साजेदारीर कबूलियत बं शहित 6,008-31 हेक्टर बं शेत्र अतिक्रमित चूर जहां सारजनिक सम्रचना घर टहरा विद्याले तथा संग स्था का भवन बनाईयेकोचा देरा इठाव मता बाकलो बस्ती र खेदी पाति को लागी समेत प्रियोग भई रहेकोचा अजूर हरले गरेको बिनास कारी कारकरम हरु बाता हजूर हरले ने एसको चाहें प्रतिफल भोगनू परने होंचा बहने रत्यों चाहें हामीले आई तेस बाटे के रिजल्ट हमी देखाऊना साक्छाम। पचिलो समय मधेश परदेश का मुख्यमंत्री सतिस्कमार सिमले अतिक्रमित बन खाली गराऊना चाहसो देखाऊनू भायको चाहें दिन अगी मात्रे आठ होटे जिल्ला का बन अधिकरितलाई बोलाये र अतिक्रमन हुना नदीन र परनानू अतिक्रमन खाली गराऊना निर्देशन दिन भायो मुख्यमंत्री को निर्देशन को कारियान में कसरी हुन्च त्यो भने हेर नई बांकी छा जथा भावी हुदे आयको उत्खनन र अतिक्रमन ले उजार बंदे गएको चूरे का कारण मदेश को उर्वर्भोमि बगर बंदे गएको पानी को अभावमा उबजनी गहर दे गएको र पानी को सतह गहर दे गएका कारण गर्मी यामा पिवने पानी को हाहकार हुदे आयको चूरे कांतिपूर समाचार का लागी क्यामरा मा विर्खेश यादव का साथ अनेल मेस्र जोनकपुरधाम धनुशा मानिश लाए डोरीले बादेर राखनू मानव अधिकार का द्रिष्टिले गमभीर अपराद हो तरपनी मनुश्रामाजिक समस्या भयका बेगतिलाए घर परिवार ले नए डोरीले बादेर राखने गरेका अमानविये घटना हामरई शमाज मा भई रहेकाशन। जापा को बेलडागी इस्थित भुटानी सरणार्थी सिविर की एक यूबतिलाई पनी परिवार का सदस्ये ले बादेर राखे काशन। सुस्त मने स्थिति की ती यूबतिलाई डोरीले बादेर राखनू बादेता भयको परिवार का सदस्ये बताऊशन। जापा को बेलडांगी इस्थित भुटानी सरणार्थी सिबीर भित्रको एक छाप्रो मा भीटियेको मार्मिक त्रिश्य होयो छाप्रो नजीके रहेको गाई गोट मा डोरीले बांदियेकी 29 बर्षिया परमिला पोख्रेल चिच्चाई रहेकी बेटी नुभायो आपनाई नाम उचारण गरदै चिच्चाई रहेकी परमिला को गतिविदी नियालदा उहामा मानसीक समस्या छाज़ाई देखिन छा तरह परिवारले उहालाई उपचार का लागी अस्पताल लईजानु को शट्टा बर्षाँ देखी डोरीले बांदेर राखेको छा आफुसंगा सरणार्थी परिचाई पत्रसमेत नभाय का कारण बिरामी जोरीलाई उपचार का लागी बाहीर लईजान नसकेको उहां का बुबाको गुनासो छा आई डी ना लेकरण देखी अमरो दर्ता न बाहीर को लेकरणों लेकर लिए हमेर ले काइई लेकर अपनि Umerlaगी वाजान लेकर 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 लिद्टार्ण देखी पदमलाल की अरकी जोरी उर्मिलापनी सुस्ता मनस्थिती की हुन होंचा, तरह धेरै चक्चक नगरने भयेकाले वहालाई भने बांदी एको छाईना तीस बर्ष देखी भुटानी सरंडार्थी का रूपमा यही सिविर भित्र बसे पनी सरंडार्थी परिजय पत्र पाउना नसक्दा पदमलाल को परिवार ले बिरामी छोरीलाई उपचार गराउना पाएको छाईना एउटी छोरीलाई पशु सरह बांदेरा राखनो परेको छाई यो पोख्रेल परिवार को बादेता भाये पनी एशरी मैंचेलाई डोरीले बांदेरा राखनो मानब अधिकार उलंगन को गंबिर घटना पायेको अधिकार कर्मी को तरक छा मानब अधिकार बांदेरा बद्वा बनाऊनू शराशर मानब अधिकार को बनाऊनू ऐसोता सरणार्थी सिबिर भित्रका कसाईले पनी मानब अधिकार महसुस गरना पाहेका छाईनन तेसमाथी डोरी मादीयेरा बंदक जिबन बिताऊनू जन कति कस्टकर होला कांती पुर्समाचार का लागी रमादाहाल बेल्डागी सिबीर चापा पालपाको राम्पुर नगरपालिका आठका हरी आचारेको परिवारले संचालन गरेको पल्टी फाम हेर्दै लोबलाग दो छा फाम संचालन गर्न रामपूर नगरपालीकाले युवा सोरजगार कारिका मंतरगा 30 लाख को रिण मा ब्याज अंदान उपलब्द गर आये को छा नगरपालीकाले मासिक 24,000 ब्याज तिरदीनी भई पछी यो परिवारले 2000 बाट बढ़ायर 4500 कुखुरा पुरियायको छा छा बर्स दुवई बसेरा फर्कियेका अरी परिवार संग बसेरा ब्याज आये गर्दा खुशी होनां छा एस बढ़ा रामडायर आमदान बहए बनार मेरो पनी शला मिले रा करय सिद गर्यों एस बढ़ा रामडाय छा लगानी सजीले जुटी रायचा दाना अलाई ल्याऊने है, 숲 ल्याऊने पंद्र लाख रुपयां आम्दानी गर्ण होंचा। बंगुर को यवटा पाठो चहजा रुपयामा बिक्री होंचा। उहाले पनी नगरपालिकाको ब्याज अंदानमा रिणलीनु भायको छा। प्याकलुक का किष्ण प्रसाद अर्याल को गोठ मा शत्र ओटा लईना बंशी साइत तीस ओटा बंशी सान। नगरपालिकाले दियेको ब्याज अंदानको दसलाख रिणले रामरो फाइदा बायबाची उहां फेरी तीसलाख रिणलीने सोच माहन अन्छा। ब्याज अंदानमा दसलाख रिणलीयेका गेजाका ग्यानपरसाद भंडारीले पांच ओटा माउ 22 पालेरा मासिक बिशत जाल आमदानी लीरानू भायगो छा। दसलाख रिपया मा सावागी भायरा दुई बर्श को कायरकम मा सावागी भायगो थियें मसंगत्य बंदा अगाडी बार ओटा भाईशी अरू थियें पछी मैने तेलाई विस्तार गर्रा बाईश चोविश अड़ा सम्मा पूर्याये तेलाई दुई बर्श को अबदीमा रत्यो रिण माईले ब्याज अंदान दुई बर्श को लिई साके बसी तो राकम पनी चुकता गरी साके आमीलाई सोजाई दिना हैरी बन्दा बेंग मा डायरेक्ट पत्र अनुसार चाहिं बेंग मा डिबजिर गर्दा हैरी आमी मासिक ब्याज तीरलना अलिकदी कठिन दाई शा नार पालिकाली यो साज गर दियो देखी अलिकदी रामर उन्थियो युबा जाती बईदेशिक रोजगारी मा जाने क्रम बढ़ दाई जाना गाउं रित्तिन दाई जाने अवस्ता परती सचे त्रहदै नगर पालिकाले तरकारी फल फुल तथा पशुपन ची पालन मा शोरजगार बनना दुई वर्षको ब्याज अंदान दिनी गरेको छा येसपाट चार बर्षमा पंचाने बेजाना युबा लाभानवित भाय काचन यो कारेक्रम मा अबद्द रिणिको बेंक खाता मा तिन-तिन मैना मा नगर पालिकाले ब्याज पठाई दिन चा रामपूर नगर पालिकाले पंचाने बेजाना युबा बेवसाई का लागी करिब आठ कर रुपयां बिभिन्न बेंक तुथा बित्तिय संस्ता संग गरेको सम्झावत अनुसार रिन लगानी गरेर एक करोड 12 लाख ब्याज अनुदान दियेको छा रामपूर नगर पालिकाले शुरुगारे को युबा सरोजगार कारिक्टम अंतरगत ब्याज अनुदान कारिक्टम प्रभापकारी देखियेको छा कांतिपूर समचार का लागी माधा बर्याल रामपूर पालपा प्रदेश पिशेस प्रसंटेद बाई एशन पींस ब्रेकपसी प्रदेश पिशेस मा पुना स्वागत शा तिहार नजी क्ये संगे मखमली फूल को कारोभार बढ़े कुछा व्यपारी हरू फूल खेती गरने किसान को बारी में पुगेरा थोक में फूल खरिद गरी रहेका सन। भक्तपुर को सुर्य विनायक नगरपाले का गुंडु का किसान अरूलाई व्यपारी हरू को मागनु सार को मखमली फूल दिना भ्याई न भ्याई सा। भक्तपुर्श रहकर में सुन्दर सिल्फा कार को जोरी पोठेरा। भक्तपुर्श रहकर में सुन्दर सिल्फा कार को जोरी पोठेरा। भक्तपुर्श रहकर में सुन्दर सिल्फा कार को जोरी पोठेरा। मखमलीको माला बेचरे दसें रा तिहार सहस रुपमा मनावंदै आउनु भायकी गुन्दुकी सरिता नगर कोटिले बैसाक महिनामा रोपेको फूलको माला साउन देखिने उन्ना थालनु भायको हो। तरह अज़े माक अनुचार को माला उनी सकनु भायको छाइना। मखमली पूलको माला जती आकर्सन देखिने तेथी सहस बने चाइना मखमली फूलरुपना। एसमा चाड़े कीरा लागछा। समय मिलाहर कितना सक अउस दी छर्कोनु पर्चा। खर्चबनी उत्तिके लागछा। अज़े एसपाली मंचुन सकीन लागडाको पारी बर्चा। एसले तेरे असर गरेको फूलकिसान का गुनासो छा। विशेश गरी भाईटिकाको दिनमा दिदी भहिनिले दाजु भाईको दिर्गायुको कामना गरदै बिभिनन फौल्फूल मिठाई लगायाटका उपहार दिने गरींच। अनि कहिले इन उईलाउने मखमली फूलको माला लगाय दिने चलन छ। गुन्डु का प्रटेक कर्मा मखमली फूलका माला एसरी तयार पहिरह का छन। मखमली फूलका मालाले पनी तिहार लाई स्वागट गर्न आतूर भईको जस्तो देखिन छ। कांटिपूर समाचार का लागी क्यामरा मा विकास जोशी का साथ सुन्दर सिल्पकार पक्टपूर। रुपन्दही मा जारी बीबी कोईरला इसम्रिती कॉप टी ट्वांटी किर्केट परत्युगीता मा आतवार भारत को लाइफ क्यार किर्केट क्लब र बंगलादेश को साइट किर्केटर्श विज़ई भई का सन। भईरभा को सिदार्था किर्केट मुईदान मा भायको पहिलो खेलमा भारत्य क्लब लाइफ क्यार ले निकसस रुपन्दही एगारा लाई साथ विकेट ले पराजित कर दे लगातार दोस्तरों जित दरता गरे। निकसस रुपन्दही ले दिये को 134 तरण को लक्षे लाइफ क्यार ले बात्र तीन विकेट को स्षेती मा तीन ओबर तीन बल बाकी सदे पूरा गरे को थिये। 133 रन बनाएको थियो। 18 रन बनाए चर्चित पाकिस्तानी पुर्वराष्ट्रिये किर्केटर इम्रान नाजीर ले बने मात्र एक रन बनावनों शके। पुर्थिगीता अंतरगत सोंबार पहिलो खेल स्रिलंका स्टेट सर्विस किर्केट एचुसेशन रबंगलादेश को साई किर्केटर्श बीच हुने सवने। दोसरों खेलमा नेक्सस रुपन देहिए घारा रपाकिस्तान को जावेट गुहर इंटर्नाशनल किर्केट एकेडमी बीच परतिस्परदा हुने शाँ रेस्पिसेश सहीललाई शक्तियों कांधी बुदेली भीजन हर्दगर्न मलाएं समस्तु समस्तु